Hello and welcome to next episode of technical analysis from FinSchool by 5paisa. तो पिछले एपिसोड में आपने लाइन चार्ट और बार चार्ट के बारे में सीखा। इस एपिसोड में हम candlestick charts के बारे में डिस्कस करेंगे। candlestick charts को इन्वेंट जापानीज राइस ट्रेडर्स ने किया था लगभग 300 साल पहले, बट रिसेंटली इनकी पॉपुलैरिटी बहुत बड़ी है और ज्यादातर ट्रेडर्स और एनालिस्ट candlestick chart पे ही एनालिसिस अब करते हैं। candlestick charts बार चार्ट्स के जैसे ओपन, हाई, लो और क्लोज सब प्राइसेस प्लॉट करते हैं। बार चार्ट पे हमने देखा था कि ओपनिंग प्राइस को लेफ्ट टिक और क्लोजिंग प्राइस को राइट टिक से पहचानते हैं, बट candlestick chart में ओपन और क्लोज प्राइस की रेंज को एक बॉक्स में कन्वर्ट कर देते हैं और प्राइस मूवमेंट ओपन और क्लोज की रेंज के बाहर हुई तो उनको टिक्स रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि कैंडल्स डिफरेंट डिफरेंट साइज की है, कुछ कैंडल्स बड़ी है, कुछ कैंडल्स छोटी है। तो कैंडल की रेंज डिपेंड करती है कि कितनी बड़ी रेंज में ट्रेडिंग हुई है और जो बॉडी की साइज है वो डिपेंड करती है ओपनिंग और क्लोजिंग की रेंज कितनी है उसके ऊपर। अब पिछले वीडियो में हमने देखा था कि बार चार्ट का कलर डिपेंड करता है पिछले बार के क्लोजिंग और करंट बार के क्लोजिंग पे, बट candlestick chart में कैंडल का कलर डिपेंड करता है सेम डे के ओपनिंग और क्लोजिंग पे। तो अगर सपोज हम ये डेली चार्ट देख रहे हैं और आज का क्लोजिंग प्राइस आज के ओपनिंग प्राइस से ऊपर है तो कैंडल का कलर ग्रीन होगा, और अगर आज का क्लोजिंग प्राइस आज के ओपनिंग प्राइस से नीचे है तो कैंडल का कलर रेड होगा। ये आप सभी टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं। जैसे आवरली चार्ट देखेंगे तो आवरली क्लोजिंग और ओपनिंग से कंपेयर होगा, वीकली चार्ट देखेंगे तो वीकली ओपनिंग और क्लोजिंग से कंपेयर होगा। इस रेक्टेंगुलर पोर्शन को बॉडी कहते हैं और नीचे और ऊपर जो लाइंस है उनको शेडोज कहते हैं। candlestick patterns इसलिए ज्यादा पॉपुलर है क्योंकि ये दिखने में काफी कंफर्टेबल है और candlestick charts पे बहुत सारे पैटर्न्स की एनालिसिस भी कर सकते हैं जो जापानीज ट्रेडर्स ने फाउंड की है। हम इन पैटर्न्स के बारे में आगे के वीडियोस में बात करेंगे जब हम एनालिसिस का पार्ट कवर करेंगे। बट I hope इस वीडियो में आपको कैंडलस्टिक फॉर्मेशन अब क्लियर है। सो, पिछले दो वीडियोस में हम टाइप ऑफ चार्ट्स कवर कर चुके हैं, बार चार्ट, लाइन चार्ट और candlestick charts. सो सबसे पहले अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए देख रहे हैं तो लाइन चार्ट्स पे आप एनालिसिस कीजिए तो वहां पे आपको ज्यादा बेहतर ट्रेंड्स क्लियर दिखाई देंगे। और अगर आप ट्रेडर है, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, तो ओपन, हाई, लो पूरे दिन का price action काफी इंपॉर्टेंट है। सो आप चूज कर सकते हैं बार चार्ट या candlestick chart में से।
So I hope you have made your decision now, and if you have made your decision then अब हम एनालिसिस के पार्ट पे शिफ्ट कर सकते हैं। We have covered some of the basics of charts और नेक्स्ट एपिसोड से हम एनालिसिस के बारे में डिस्कस करेंगे। That's it from this episode. I will see you again in the next episode. Thank you.